हेलो फ्रेंड्स, मैं नितेश कुमार आपका आपके यूट्यूब चैनल INVESTFOREVER में एक बार फिर से स्वागत करता हूँ। हम बात करने वाले हैं DDev Plastiks Industries से रिलेटेड। मैंने इससे रिलेटेड एक कुछ टाइम पहले यहाँ पर वीडियो बनाई थी। अगर आप यहाँ पर देखेंगे डी डेव से रिलेटेड तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा कि मैंने ये फोर्टी फोर रुपीज़ का दमदार शेयर, ओके, जो आपको अच्छा खासा यहाँ पर पैसा देगा। तो तीन महीने पहले वीडियोस बनाई थी और उस टाइम फोर्टी फोर रुपीज़ वाला ये स्टॉक्स अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो ये कितने पे जाके आया, नाइन्टी थ्री। मतलब आ, जब वीडियो बनाई थी उसके कुछ टाइम में ही ये शेयर यहाँ पर आपको एक बेहतरीन, बेहतरीन मीन्स बेहतरीन यहाँ पर रिजल्ट रिटर्न देता हुआ नजर आया। एक सौ बारह परसेंट का रिटर्न विद इन क्या with in a few days यहाँ पर मिलता हुआ नजर आता हुआ आपको दिखाई दिया। तो ऐसा देखिए, अच्छी सी अगर आप स्टडी करोगे तो ऑब्वियस सी बात है इस तरीके के रिटर्न आपको मिलेंगे। तो यहाँ पर आज वीडियो बनाने का मकसद क्या है? आज वीडियो बनाने का मकसद ये है कि आप लोगों को ह-, हमेशा यहाँ पर आगे रखा जाए ताकि आपको यहाँ पर चीजें यहाँ पर समझ में आती हुई नजर आए। आपको टेक्निकल चीजें यहाँ पर हम बताते हैं कि यहाँ पर कब एग्जिट करना है, कब एंट्री करना है। एज वेल एज हम यहाँ पर आपको क्या बताते हुए नजर आते हैं कि आपको किस तरीके से मार्केट में हर एक पर्टिकुलर स्टॉक्स के बिहेवियर के बेसिस पे आपको एंट्री, एग्जिट, होल्ड, एवरेज यहाँ पर करना पड़ता है। तो वो ही चीज हम यहाँ पर बताते हुए नजर आते हैं। तो आज यहाँ पर इस कंपनी के रिजल्ट आते हुए दिखाई दिए। ओके, तीन घंटे पहले यहाँ पर ये रिजल्ट आते हुए दिखाई दिए। तो यहाँ पर इसी चीज से रिलेटेड हम यहाँ पर बात करने वाले हैं। तो DDev Plastiks से रिलेटेड अगर हम यहाँ पर बात करते हैं तो इसके बारे में कुछ जान लेते हैं। तो ऑलरेडी यहाँ पर इस पर्टिकुलर वीडियोस में इसके बिजनेस मॉडल से रिलेटेड हमने बात करी थी। हमने बात करी थी किस तरीके से इसके बड़े-बड़े यहाँ पर क्लाइंट नजर आते हैं और उस बेसिस पे आप यहाँ पर क्या फोकस करेंगे। इस बेसिस पे आप यहाँ पर ये फोकस करेंगे कि यहाँ पर, अ, अगर ये शेयर, अ, इसके बेसिस पे, इस पर्टिकुलर कंपनी के बेसिस पे दूसरी कंपनी के रिजल्ट पे भी इम्पैक्ट पड़ता हुआ नजर आ सकता है। और वो कंपनीज कौन सी है, वो कंपनीज इसके क्लाइंट्स हो सकते हैं जो कि यहाँ पर बड़े-बड़े यहाँ पर क्लाइंट्स नजर आते हैं, जो कि मैंने ऑलरेडी यहाँ पर क्या दे रखा है, यहाँ पर इस, इन, इस पर्टिकुलर कंपनी के क्लाइंट से रिलेटेड बता रखा है कि यहाँ पर Havells, K E I, K E C, Finolex, Polycab, Torrent Power, Anchor, Apar etcetera. तो यहाँ पर ये ब-, बड़े-बड़े इनके क्या है क्लाइंट है। तो यहाँ पर क्या है, ये जो वायर से रिलेटेड यहाँ पर जो कंपनी काम करती है उनके बे-, उन पर भी इस चीज का इफेक्ट आता हुआ दिखाई दे सकता है। तो कंपनी करती क्या है, ओके, कंपनी यहाँ पर आप देखेंगे cable compound, any, Anifab, footwear compound, तो अलग-अलग यहाँ पर फुट, अ, यहाँ पर प्लास्टिक के ब-, जो, अ, बिजनेस होता है उससे रिलेटेड ये कंपनी काम करती हुई नजर आती हुई दिखाई दे सकती है। तो यहाँ पर देख, देख सकते हैं, अ, जो इनका नीश है वो क्या है, यहाँ पर quality polymer compound in India यहाँ पर प्रोवाइड करता हुआ यहाँ पर नजर आता है। और अच्छी खासी इनकी क्या है कैपेसिटी भी अच्छी खासी यहाँ पर है जो कि बढ़ती हुई नजर आती हुई दिखाई देती है। और ये पर्टिकुलर शेयर यहाँ पर एक कंपनी है के कल्पना, उधर से यहाँ पर इस कंपनी को डीमर्ज करते हुए हम यहाँ पर नजर आए थे।
यहाँ पर आप देख सकते हैं, आप अगर आपको जानकारी चाहिए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मर्जर और डी मर्जर, डी मर्जर और D plastic from K Kalpana industry, okay, one ratio one में यहाँ पर इसका होता हुआ ये नजर आया था, डी मर्जर होता हुआ। और सितंबर में यहाँ पर इन्होंने यहाँ पर डिविडेंड भी दिया था चौबीस पैसे का। तो कंपनी की बात करते हैं, मार्केट कैप की बात करें तो सात सौ तिरासी करोड़ रुपए का मार्केट कैप है। मतलब क्या है, मतलब यहाँ पर ये स्मॉल कैप कंपनी है, ओके, या माइक्रो कैप यहाँ पर कह सकते हैं। और अगर इस तरीके के जो माइक्रो कैप कंपनीज है, जब आप रिटर्न देते हैं तो अच्छे खासे रिटर्न देते हैं, बट गिरने की अगर बात करें तो यहाँ पर जब इनका स्ट्रक्चर खराब होता है तो यही कंपनीज यहाँ पर आपको बहुत बुरी तरह पिटती हुई भी नजर आती है। तो यहाँ पर रिजल्ट रिटर्न भी अच्छे मिलेंगे और बट जब गिरता हुआ नजर आएगा तो आपके रिटर्न पल भर में आंख बंद करते ही साथ यहाँ पर गायब भी होते हुए नजर आएंगे। तो इसलिए ऐसी स्मॉल कैप मिड कैप में पैसा तो बनता है बट रिस्क साथ में जुड़ा होता है। पी रेशियो की बात करें 14, इंडस्ट्री का पी 27, तो यहाँ पर कहीं ना कहीं सस्ता नजर आता है, बट स्टिल पी के बेसिस पे कभी हम बाइंग सेलिंग नहीं करते, क्योंकि पी यहाँ पर on the basis of result, on the basis of sales, revenue, यहाँ पर सब चीजों पर डिपेंड करती हुई नजर आती है। आरओसी आरओई काफी बेहतरीन है, कंपनी के ऊपर डेट भी कम है, बीस परसेंट के आसपास का कंपनी का यहाँ पर डेट नजर आता है। इसके अलावा हम बात करें एक रुपए की यहाँ पर कंपनी की फेस वैल्यू है और पॉइंट टू नाइन परसेंट का यहाँ पर क्या है, कंपनी डिविडेंड यील्ड भी देती हुई नजर आती है। कैश फ्लो की बात करें तो सात करोड़ अस्सी लाख के आसपास का यहाँ पर कंपनी के पास क्या है, कैश फ्लो भी यहाँ पर नजर आता है। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देख सकते हैं, जैसी कंपनी का शेयर यहाँ पर डीमर्ज होते के लिस्ट होता हुआ नजर आया तो अच्छे खासे यहाँ पर return within few span of time यहाँ पर देते हुए नजर आया और यहाँ पर ये पूरा का पूरा कंसोलिडेशन पीरियड में यहाँ पर चलता हुआ नजर आ रहा है। कंपनी की बात करेंगे क्वार्टरली रिजल्ट्स की, तो यहाँ पर आप जाएंगे तो यहाँ पर देखेंगे कंपनी लगातार बैक टू बैक क्या करती हुई नजर आ रही है, बेहतरीन सेल्स करती हुई नजर आ रही है। मतलब कंपनी अभी तक आ, इंडियन मार्केट में ही काम कर रही थी, अब यहाँ पर एक्सपोर्ट भी कर रही है, जिस वजह से कंपनी की जो सेल्स है वो अच्छी खासी यहाँ पर बढ़ती हुई नजर आती हुई दिखाई देती है। बट साथ में अगर हम यहाँ पर देखते हैं तो कंपनी का जो एक्सपेंसेस है, जो कि आप यहाँ पर देख रहे हैं पूरे वर्ल्ड वाइड यहाँ पर इन्फ्लेशन का दबाव आता हुआ दिखाई दे रहा है, मटेरियल कॉस्ट बढ़ती हुई दिखाई दे रही है, तो इसका इम्पैक्ट यहाँ पर भी पड़ता हुआ दिखाई दे रहा है कि किस तरीके से 87% से 88, 80 से 89 किस तरीके से यहाँ पर मटेरियल कॉस्ट बढ़ने के कारण यहाँ पर इनका ऑपरेटिंग प्रॉफिट देखेंगे तो 25 करोड़ के आसपास आया है, जो कि क्वार्टरली बेसिस पे गिरता हुआ नजर आ रहा है और ईयरली बेसिस पे यहाँ पर अच्छा बढ़ता हुआ नजर आता हुआ दिखाई देता है। बट मार्जिन की बात करें तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि मार्जिन जिस कंपनी के अच्छे है वो भागती हुई नजर आती है और मार्जिन अगर गिरता है तो यहाँ पर वो कंपनी गिरती हुई नजर आती है। तो यहाँ पर ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन की बात करें फोर परसेंट का मार्जिन है, जो कि क्वार्टरली बेसिस पे कम है बट ईयरली बेसिस पे फ्लैट नजर आता हुआ दिखाई देता है। यहाँ पर बात करें नेट प्रॉफिट की तो कंपनी का नेट प्रॉफिट 19 करोड़ के आसपास है, जो कि ईयरली क्वार्टरली दोनों बेसिस पे अच्छा है। बट यहाँ पर एक चीज देखिएगा कि कंपनी का नेट प्रॉफिट बढ़ा क्यों है। कंपनी का नेट प्रॉफिट इसलिए बढ़ा है कि कंपनी की जो अदर इनकम है जो कि 11 करोड़ रुपीस के आसपास है, इस वजह से कंपनी का नेट प्रॉफिट यहाँ पर बढ़ता हुआ नजर आया है। तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है कि कंपनी का मार्जिन यहाँ पर थोड़ा सा अब धीरे धीरे यहाँ पर क्या होता हुआ नजर आ रहा है, कम होता हुआ नजर आ रहा है। ओके, कंपनी का नेट प्रॉफिट भी यहाँ पर अगर हम बात करें यहाँ पर बढ़ता हुआ नजर आया है, बट किसकी वजह से हुआ है, अदर इनकम की वजह से। तो अदर इनकम आज है कल नहीं है, वो आप यहाँ पर समझ सकते हैं। और यहाँ पर कंपनी का देख सकते हैं, कंपनी 2200 करोड़ के आसपास की सेल्स कर रही है, एक छोटी सी कंपनी। प्रॉफिट की बात करें 55 करोड़ के आसपास का यहाँ पर प्रॉफिट है। तो कंपनी अच्छी है, ध्यान दे रखना है हमें। ओके, बट क्या अभी खरीदना है या नहीं खरीदना है उसका जवाब मैं अभी देता हुआ नजर आऊंगा। रिजर्व्स की बात करें, कंपनी के रिजर्व्स यहाँ बढ़ रहे हैं, बोरोइंग कंपनी की कम होती हुई नजर आ रही है, ये कुछ पॉजिटिव पॉइंट यहाँ पर नजर आते हैं। कंपनी के वर्किंग प्रोग्रेस में 4 करोड़ रुपए यहाँ पर खर्च कर रखे हैं। कैश की बात करें, कंपनी का यहाँ पर अभी ये अपडेट नहीं हुआ है, अपडेट हो जाएगा तो इसी के आसपास यहाँ पर कंपनी का कैश भी रहने वाला है। कंपनी की बात करते हैं और चीज़ों की, तो यहाँ पर देखिए प्रमोटर्स के पास लगभग 74.84% के यहाँ पर क्या है, शेयर है। और यहाँ पर हम पब्लिक की बात करें तो पब्लिक के पास 25% के शेयर दिखा रखा है। बट जैसे कि इस पर्टिकुलर वीडियो में मैंने यहाँ पर बात करी थी कि मार्केट में जो फ्री फ्लोट है शेयर्स का वो केवल और केवल कुछ परसेंट का ही है। तो यहाँ पर 8.24% एक पर्टिकुलर कंपनी ने ले रखी है और एक 4.75% की शेयर एक पर्टिकुलर कंपनी ने ले रखी है। बट इसके अलावा भी कुछ ऐसे इन्वेस्टर हैं जिनके पास 0.99% के शेयर है या कुछ छोटे छोटे शेयर है, तो यहाँ पर दिखाई नहीं दे रहा क्योंकि 1% होने पर ही यहाँ पर दिखाई देता है। तो यहाँ पर 4 से 5% के शेयर ही यहाँ पर मार्केट में अब फ्लोट होते हुए नजर आते हैं। तो कंपनी का स्ट्रक्चर थोड़ा सा क्वार्टरली बेसिस पे खराब होता हुआ नजर आ रहा है और आने वाले टाइम पे यहाँ पर किस तरीके के रिजल्ट रहेंगे, जैसे कि हम हमेशा एनालाइज करते हैं और उस एनालिसिस के बेसिस पे हमने यहाँ पर से बाई और सेल करते हुए नजर आते हैं। तो उसी बेसिस पे अगर मैं यहाँ पर बात करूँ तो यहाँ पर शायद आने वाले कुछ टाइम के लिए कंपनी के रिजल्ट यहाँ पर बेकार आते हुए दिखाई दे सकते हैं। बट आपको ध्यान देना है हमेशा इसके रिजल्ट के ऊपर। तो यहाँ पर चार्ट क्या कह रहा है उससे रिलेटेड बात करते हैं। कंपनी ने यहाँ पर बात करें इस पर्टिकुलर शेयर ने एक बेहतरीन रिटर्न्स देते हुए नजर आया, उसके बाद गिर के यहाँ पर यहाँ पर कंसोलिडेशन फेज में यहाँ पर जाता हुआ दिखाई दिया। मैंने कुछ दिन पहले आपको एक टेक्निकल में एक पर्टिकुलर वीडियोस बताई थी, यहाँ पर आप जाएंगे प्लेलिस्ट में, प्लेलिस्ट में यहाँ पर एक वीडियोस बना रखी है टेक्निकल के बेसिस पर, तो जाके एक बार क्या करिएगा, एक बार इस पर्टिकुलर टेक्निकल की वीडियोस को देखिएगा, आई बटन पर लिंक दे दूंगा ताकि आपको यहाँ पर चीजें समझ में आए कि किस तरीके से चीजें यहाँ पर काम करती हुई नजर आती है। तो यहाँ पर देखिए एक लास्ट ट्रेडिंग सेशन में शेयर ये भागता हुआ दिखाई दिया, अच्छा खासा यहाँ पर भागा और भागने के बाद यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर जो रेजिस्टेंस था उसे यहाँ पर टच करके चुपचाप चीजें नीचे आती हुई दिखाई दी।
ओके, तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि यहाँ पर ये सस्टेन नहीं कर पाया। ओके, यहाँ पर लोगों को इसके रिजल्ट पे थोड़ा सा भरोसा नहीं था और यहाँ पर उसी के हिसाब से यहाँ पर देखें तो रिजल्ट भी थोड़े से बेकार आते हुए दिखाई दिए। तो यहाँ पर हम देखते हैं डी डेव के, तो यहाँ पर देखिए एक कैंडल बनती हुई दिखाई दी है जिसका नाम हम शूटिंग स्टार कहते हैं। एक बियरिश कैंडल होती है, अगर इसका लो टूटता है तो याद रखिए ये शेयर नीचे आ सकता है और नीचे कितना आ सकता है, सबसे पहला टारगेट 77.95 का यहाँ पर नजर आता है। दूसरे टारगेट की बात करूं तो 70 का जो यहाँ पर बार बार इसने सपोर्ट किया था और अगर ये लेवल टूटता है तो यहाँ पर याद रखिएगा 66 और फिर दूसरा लेवल सीधे 57 का यहाँ पर आता हुआ दिखाई देता है। तो यहाँ पर अब ये जो पर्टिकुलर शेयर है इस पर्टिकुलर रेंज में घूमता हुआ नजर आ रहा है। जब तक ये इस पर्टिकुलर रेंज में घूमता हुआ नजर आ रहा है तब तक सब कुछ ठीक है। ओके, बट याद रखिए ये या तो इस पर्टिकुलर पॉइंट को यहाँ पर ब्रेकआउट देता हुआ नजर आएगा या ये ब्रेकडाउन यहाँ पर इस पर्टिकुलर पॉइंट से नीचे आता हुआ दिखाई देगा। तो यहाँ पर जब भी इन दो लेवल से टूटे तो याद रखिए आपको उसके अकॉर्डिंग बिहेव करना है। बाइंग कहाँ बनती है उससे रिलेटेड बात करते हैं। तो यहाँ पर मेरे को लगता है कि यहाँ पर लगभग तीन से छः, छः महीने से आठ महीने तक, ओके, या एक साल आप कह सकते हैं कि यहाँ पर मुझे नहीं लगता कि इस पर्टिकुलर शेयर में कुछ ज़्यादा अच्छा होने वाला है। इस रेंज में यहाँ पर घूमता हुआ नजर आएगा। हो सकता है यहाँ पर जो कैंडल बनी है नीचे आए शेयर, ओके, और नीचे आके यहाँ पर से फिर दोबारा बाइंग आती हुई दिखाई दे। तो ये पर्टिकुलर फिर जोन में यहाँ पर ये शेयर यहाँ पर कंसोलिडेट करता हुआ दिखाई देगा और फिर उसके बाद ये यहाँ पर डिसाइड करेंगे कि ये शेयर किस वे में भागता हुआ नजर आ रहा है। बीच में दोबारा इससे रिलेटेड वीडियो बनाएंगे, बट अभी मेरी राय यहाँ पर अगर इसका लो टूटता है एटी टू रुपीज का तो सेल की रहेगी, क्योंकि ये शेयर यहाँ पर और नीचे आता हुआ दिखाई दे सकता है। बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करें। वीडियो अच्छी लगे लाइक comment share, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इस तरीके के वीडियो डेली बेसिस पे मिलते रहे। बाकी यहाँ पर एक कोर्स लॉन्च किया है टेक्निकल रिसर्च, जहाँ पर फंडामेंटल ऐसी चीजें बताई जाती है कि किस तरीके से आप यहाँ पर जब ये शेयर उस दिन भागा था 93 पे एग्जिट कर सकते थे और यहाँ पर जब चीजें यहाँ से भागनी शुरू हुई थी तो यहाँ से आप एंट्री लेके अच्छा खासा पैसा कमा सकते थे, और वो किस बेसिस पे, टेक्निकल सीख के एज वेल एज यहाँ पर रिसर्च को सीख के, और यहाँ पर फंडामेंटल रिसर्च ये सीख गए तो याद रखिए आपको कोई नहीं मार्केट में रोक सकता। और वन टू वन क्लासेस सबसे सस्ती सबसे अच्छी क्लास यहाँ पर आपकी होती हुई नजर आएगी, और जब तक अच्छे तरीके से सिखा नहीं दूंगा तब तक यहाँ पर साथ नहीं छोड़ने वाला। इसलिए थ्री मंथ्स की प्रैक्टिकल लर्निंग की भी यहाँ पर आपको देते हुए नजर आ रहा हूँ मैं। तो फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज की क्लास है और यहाँ पर अगर कोई इससे अच्छी क्लास दे दे, सस्ती क्लास दे दे, तो मैं आपको फ्री में यहाँ पर पढ़ाने को तैयार हूँ। Double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven पे कॉन्टैक्ट कर सकते हो। Thank you so much, God bless.